Laptop for students के लिए under 15,000 तो भी अगर आपका budget 50,000 है अगर आप student हो पढ़ते हो पढ़ते हो offline काम करना जाते हो अगर आप online काम करना चाते हो अपके लिए मैं laptop बताऊंगा तो सीधी बात करते है number 4 की number 4 की बात करते हैं लेकिन number 4 की बात करने से पहले मैं आपको बता देना चाता हो भी मैं आपको जितने भी laptop बताऊंगा वो video acting के लिए best होने वाले अगर आपने 4K भी try करना है आप कर सकते हो अगर आपने gaming करनी है high graphic पर अगर आप gaming करना चाते हो आप normally easily कर सकोगे plus भी अगर आ as a creator काम करना, as a developer काम करना, programming करना, coding करना है उसके बाद भाई अगर आपने कोई भी heavy software भी यूज़ करना है आप easily normally कर सकोगे तो बात करते है सीधा number 4 की number 4 की बात करने number 4 पर यार मैंने रखा है MI notebook horizon को अगर इस laptop की बात करो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाता हो कि इनकी बहुत सही मिल जाता है, plus इसके display quality बहुत अगड़ी है, आपको HD plus web camera साथ में free of cost देखने को मिलेगा, जो कि प्लस पर आजाता है अगर आपने online classes लगानी है, आपके लिए, plus मैं आपको बता जाता है जाता हो, अगर आपने video acting करना है, creator काम करना है, developer काम करना है, plus अगर आप gaming वगारा भी करना जाते हो, आप कर सकते हो, because आपको graphic card की बात करूँ, आपको MX350 2GB graphic card मिल जाता है, 8GB RAM मिल जाते है, I5 10th generation के साथ देखने को मिलगा, तो specification के according देखा जाए, laptop पूरा loaded देखने को मिल जाता है, मैं आपको main specification बता देता हूँ, थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं, तो यह डिस्प्ले की बातों को 14-inch Full HD display मिल जाते हैं, जो कि anti-glate display प्रोसासर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाते हैं, प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाते हैं, graphic card की बात करूँ, आपको NVIDIA MX350 2GB देखने को मिल जाता है, उप्रेणी इसनों की बातों को Windows 10 मिल जाते हैं, बैंटरी की बात करूँ, आपको 10 hours का बैंटरी backup पर वाइड कर देता है, price की बात करूँ, आपको 51,000 के budget में MI Notebook Horizon देखने को मिल जाता है, तो यहार main specification मैंने आपको बता दिया, MI Notebook Horizon के, अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा, इसका minus point सिर्फ यह देखने को मिलता है, कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते है, लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा, तो आप इस चीज़ को दियान में रखना, कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता, जो की सच में एक minus point आ जाता है, तो आप देख लेना, अगर आपको यह laptop जो है, वो सही लगता है, आप उसके और जा सकते हो, अगर आपकी कोई requirement है कि आपको 8GB RAM minimum बहुत है यार, अगर आपको इतने ही मतलों सही लगती है, तो आप इसके और जा सकते हो, अगर आपको 8GB RAM नहीं सही, आपको कोई काम ऐसा है आपको 16GB RAM चाहिए, अगर आपको 32GB RAM चाहिए, तो आपके लिए यह laptop बिल्कुल भी नहीं बना, इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा, आप यह आगे बात कहते है, number 3 की, number 3 की बात करो, number 3 पर यार, मैंने रखा Acer Inspire 5 को, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आपको 8GB RAM मिल जाती है, expandable आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती है, SSD के benefit की अगर मैं बात करूँ, तो आपके लिए बहुत बेनिफिट करेगी, as comparison किया जाए, HDD के साथ, HDD की speed बहुत slow होती है, ठीक है, अगर आप 2GB या 3GB की file ट्रांसफर करते हो, तो इसको यार, आदा गंटा 40 minute ऐसे लगते है, लेकिन SSD में आपको ये चीज़े नहीं देखने को मिलेगी, जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए, अगर आप data ज्यादा ट्रांसफर करते हो, graphic card की बात करूँ, आपको नवीड ही है, G4 MX350 देखने को मिल जाती है, बेंटरी लाइफ की बात करूँ, आपको 8 hours का बेंटरी लाइफ पर वाइड कर देता है, प्राइज की बातों को 45 होंचे लेके 51,000 के बड़े में, Acer Aspire 5 ये specification के साथ देखने को मिल जाएगा, तो यह मैंने आपको बता दिये, Acer Aspire 5 के भी, अगर मैं specification के according देखा जो, तो बहुत ज़्यादा सही है, बही आपको 45 होंच पर कर सकते हैं, आपको 2GB graphic card मिल जाता है, 8GB RAM मिल जाते हैं, जिसको आप upgrade कर जाते हो, 16GB तक, अगर आपने video editing करना है, तो बही मैं आपको recommend करना जाता हूँ, आपने 16GB RAM के minimum चल जाना, उसको upgrade कर लेना, आपके लिए ही benefit होने वाला, अगर आप कुछ भी पूछना जाते हो, comment section में comment कर सकते हैं, जो मैं जोजे Instagram पर message कर सकते हैं, मैंने link वगरा description box में दिया हो है, अभी आगे बात करते है, number 2 की, तो अभी बात करते है, number 2 की, लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ, number 2 and number 1 को, दोनों को मैंने combine कर दिया, because दोनों ही laptop, जो वो Acer की आउर से ही आते है, इस budget range में Acer बहुत ज़्यादा सही कर रहा है, तो मैं आपको बता देता हूँ, दो laptops के बारे में मैं बात करूँ Acer Aspire 7 की, and मैं बात करूँ Acer Nitro 5 की, सबसे पहले में आपको दोनों के बारे में clear कर देता हूँ, भी अगर आपको office work के लिए चाहिए, अगर आपको gaming design नहीं करने है, आपके लिए best होने बला, इस से, इस से Nitro 5, आप जा सकते हो, इस से Nitro 5 की और वो बहुत हो जाता है, तो अगर आप गेमिंग करना जाते हो, मैंने आपको बता दिया, अगर आपको office work के लिए, मैंने आपको भी बता दिया, अभी बात करते है, दोनों के main specification की प्राय भी नहीं कह सकता है, इतना इसको गलत भी नहीं कह सकता है, इस चीज़ को आप दियान में रखना, processor की बातों को i5-19 generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाती है, अपर करेट आप कर सकते हो, 32GB प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती, graphic card की बातों को GTX 1650 4GB मिल जाता है, उप्रिणी से इस तर की बातों को Windows 10 मिल जाती है, प्लस आपको fingerprint वगारा भी देखने को मिल जाती है, बैंटरी की बात करूँ, आपको 7 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है, price की बात करूँ, इसका price आपको 50,000 से लेके 54,000 के बिटर में Acer Aspire 7 देखने को मिल तो यहर अब भी बात करते हैं, इस से Nitro 5 की तो डिस्प्ले की बातों को 15.6 इंच फ्लेस्टी प्लस IPS पैनल डिस्प्ले मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती है, आप वर सासर की बात करूँ, इसमें भी आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिल जाती है, 3500HS के साथ, ठीक है, storage की बातों को battery backup provide कर देता है, price की बात करूँ, आपको 57,000 के budget में इस से Nitro 5 देखने को मिल जाएगा, तो यहर main specification मैंने आपको दोनों ही laptop के बता दिये, मुझे पता है, मैंने जो आपको laptop बता है, उनका price जो है, वो 50,000 से अपर चला जाता है, तो यहर अगर आप extra पी कर सकते हो, तो मैं आ perfect deal हो जकता है, अगर मतलब अगर आपका budget 50,000 से भी कम है, तो Acer Spire 5 आपके लिए best deal हो सकता है, इस price range में Acer बहुत तगड़ा है, अगर आपका budget 30,000 होता है, तो मैं आपको Lenovo laptop के और जाने को कहा था, विकज़ उतने price range में Lenovo बहुत तगड़ा कर रहा है, लेकिन अगर आपक budget 45,000 से लेके 55,000 हो जाता है, इस price range में Acer laptop बहुत जादा तगड़े है, तो यार अभी मैंने आपको top 4 laptop बता दिया, जो कि आपके लिए perfect deal हो सकता है, अगर आप कोई भी heavy software यूज़ करना जाते हो, पढ़ते हो, पढ़ते हो, पढ़ते हो, आफिस बर के लिए चाहिए, programming करन अगर आपने as a creator काम करना, as a developer काम करना, जा कोई भी loaded file पर काम करना, आप सभी के लिए, जो मैंने आपको laptop बता है, वो बहुत अगड़े होने वाले, तो यार अभी मेरी वीडियो यही पर हो जाती है, खतम, अगर आपको मेरी बेच्छे लगी यार वीडियो को like करताना, comment क अगरना, share करतना, दोस्तों को बताना, दोस्तों के भी दोस्तों को बताना, उनको भी कहतना की चाल को गदा, subscribe, वीडियो को करते like and Instagram, पिकले follow, link अब गार आजरा आपको description box में देखने को मिल जागा उसको चाट करना, मिलते next वीडियो मैंने वीडियो को साथ, thank you